क्वेश्चन है नवंबर यानी कि आठ नवंबर है यहाँ पर, ठीक। आठ नवंबर में गोवा का नया मुख्यमंत्री कौन बना? आठ नवंबर को दो आठ नवंबर 2014 में गाइस गोवा का नया मुख्यमंत्री कौन बना था? ऑप्शंस पढ़ सकते हो यहाँ पर, मनोहर पारिकर। ऑप्शन क्या क्या दे रखे हैं? मनोहर पारिकर है, नाना पाटेकर है, फ्रांसिस डिसूजा या फिर इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन दे रखे, इसका करेक्ट आंसर किसका जा रहा है? इनमें से कोई नहीं गाइस, ठीक है, याद रखें इनमें से ऑप्शन ही नहीं हो तो हम बता दे रहे हैं यहाँ पर नवंबर 2014 में जो गाइस गोवा राज्य के मुख्यमंत्री कौन बने थे, नए मुख्यमंत्री? तो लक्ष्मीकांत पारसेकर बने थे, ठीक। आठ नवंबर 2014 में लक्ष्मीकांत पारसेकर बने थे गोवा राज्य के सीएम यानी मुख्यमंत्री, ठीक है। इससे पहले कौन बने थे? मनोहर पारिकर बने थे, याद रखें। और वर्तमान में कौन है गाइस? वर्तमान में गोवा राज्य के मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत हैं, इसे भी आप लोग याद रखें। अगला क्वेश्चन देखते जाए क्या क्वेश्चन बना है। सेकंड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? चार क्वेश्चन पढ़िए फटाफट बताने की कोशिश करें। मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? Lawn tennis, table tennis, football या फिर हॉकी। तो करेक्ट आंसर जा रहा है यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी के साथ, ठीक है। फुटबॉल खेल से संबंधित है मर्डेका कप, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर है, याद रखें। कंप्लीट हुआ है अभी। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए क्या बनना है, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को भी। देखिए पृथ्वी पर रेगिस्तान का प्रतिशत क्षेत्रफल पिछले 125 वर्ष में कितना कितना बढ़ कितना बढ़ा है, ठीक है। पृथ्वी पर रेगिस्तान का प्रतिशत क्षेत्र पिछले 125 वर्ष में कितना परसेंट बढ़ा है? तो करेक्ट आंसर ज़्यादा थर्ड क्वेश्चन का किसके साथ राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी के साथ, ठीक। 25 परसेंट बढ़ा है, याद रखें ऑप्शन नंबर इसका डी मैच कर जाएगा, याद रखें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बनना है। ठीक है, इस क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या है, फोर्थ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए सभी क्वेश्चनों को पढ़ते हुए चलेंगे। लाइव क्लास चल रही है, आप लोग चैट करते रहिए, बताते रहिए तुरंत क्वेश्चनों के आंसर, ठीक है। पृथ्वी पर सबसे छोटा जीवित पशु किसे माना गया है? Philippine tarsier, B hummingbird, pygmy marmoset या फिर लघु घोड़ा। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, याद रखें ऑप्शन नंबर इसका क्या करेक्ट है, राइट आंसर जा रहा सी के साथ, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, पिग्मी मामोसेंट, ठीक है। तो जीवित पशु है, याद रखें, और सबसे छोटी चिड़िया यहाँ पर हमिंग बर्ड होती है, याद रखें आप लोग, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या बनना है, अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर जीवित पशु पूछा गया तो राइट आंसर था इसका सी, ठीक है। इस अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है यहाँ पर, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को। पृथ्वी का विशालतम जीवित पक्षियों में सबसे भारी कौन सा है? पृथ्वी का विशालतम जीवित पक्षियों में सबसे भारी, मतलब कि सबसे भारी कौन है इसमें से पूछा तो यहाँ पर राइट आंसर था बी के साथ शुतुरमुर्ग, सभी को पता है, ठीक है। शुतुरमुर्ग इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर बी। कंप्लीट हुआ। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या बनना है। देखिए guys important question, nice question है। देखिए यहाँ पर ध्यान से, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? बोर्नियो, मेडागास्कर, न्यू गिनी या फिर ग्रीनलैंड। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर जा रहा है ऑप्शन नंबर सी के साथ। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा यहाँ पर द्वीप समूह पूछा गया, करेक्ट है दूसरा वाला ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो यहाँ पर पूछ लिया जाता है सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है, तो ग्रीनलैंड लगाएंगे। क्या लगाएंगे? ग्रीनलैंड द्वीप लगाएंगे, याद रखें। ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह ग्रीनलैंड है, दूसरा सबसे बड़ा द्वीप समूह न्यू गिनी, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए क्या क्वेश्चन बना है, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान से पढ़िए आप सभी लोग। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह है सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करता है? ऐसा कौन सा ग्रह है जो सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करता है? पृथ्वी, बृहस्पति, बुध या फिर यूरेनस। तो सेवन क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जा रहा है यहाँ पर किसके साथ? ऑप्शन नंबर डी के साथ। ठीक है, यूरेनस करता है, याद रखिए, पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा सूर्य की। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर है। ठीक है, पूछ लिया जाए यहाँ पर कुल कितने ग्रह हैं, तो ग्रहों की कुल संख्या है आठ। ठीक है, याद रखें ग्रहों की कुल संख्या कितनी है, आठ है, याद रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट क्या बनना है, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पर एक समुद्री मील की लंबाई कितने मीटर होती है? एक समुद्री मील की लंबाई कितने मीटर होती है? तो ए, बी, सी या फिर डी। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी एक हज़ार आठ सौ बावन या फिर अठारह सौ बावन, option number D correct answer इसका हो जाएगा। ठीक है, कितने मील होती है एक समुद्री मील की लंबाई कितने मीटर होती है? अठारह सौ बावन मीटर, याद रखें ऑप्शन नंबर इसका भी डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि क्या बनना है। चलिए देखिएगा इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्या है, नाइन्थ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। इसी तरीके से टोटल पचास नंबर के क्वेश्चन यहाँ पर रहने वाले हैं जी के जी एस के, याद रखें आप लोग। ठीक है, तो भारत का स्थायी अनुसंधान केंद्र दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? भारत का स्थायी अनुसंधान केंद्र दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है, पूछा जा रहा है आप सभी से, बताओ फटाफट। उत्तराखंड में, अंटार्कटिका में, हिंद महासागर में या फिर आर्कटिका में। तो करेक्ट आंसर है पर नाइन्थ क्वेश्चन का option number D B correct है। ठीक है, अंटार्कटिका में स्थित है दक्षिण गंगोत्री, याद रखें इसका बी करेक्ट आंसर मैच कर रहा है। फिलहाल राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए फिर, चलिए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दसवां क्या है, दस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन। देखिए दिन और रात की अवधि में भिन्नता का प्रमुख कारण क्या है? तो दिन और रात की जो अवधि होती है इसमें भिन्न यानी कि अलग इसमें होने का कारण क्या है, दिन और रात होने का कारण क्या है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, पृथ्वी का सूर्य की परिक्रमा करना, पृथ्वी का साढ़े छाछठ डिग्री का कोण झुका होना या फिर ए सी दोनों। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए है। ठीक है, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, ठीक है, याद रखें पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन करना ही दिन रात की भिन्नता का कारण है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिर, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर अलेवेंथ क्या बनना है, अलेवेंथ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान से पढ़ेंगे हम लोग। निम्नलिखित में से किस महासागर में सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी हैं? निम्नलिखित में से किस महासागर में सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी हैं?
अंटार्कटिक महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर। तो करेक्ट आंसर अलेवेंथ क्वेश्चन का राइट आंसर जा रहा है डी के साथ, ठीक है। सक्रिय ज्वालामुखी किस यहाँ पर प्रशांत महासागर में, तो कौन से महासागर में? प्रशांत महासागर में सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है, याद रखें। ऑप्शन नंबर इसका भी डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का है। ट्वेल्थ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए इसको भी। हिमरेखा या स्नो लाइन निम्नलिखित में से क्या है? हिमरेखा या स्नो लाइन क्या है? ऊंचाई जिसके नीचे कभी हिमपात नहीं होता है, ऊंचाई जिसके ऊपर बर्फ स्थायी रूप से पूरे साल बनी रहती है, ऊंचाई जिस पर गर्मियों में बर्फ पिघल जाती है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। ट्वेल्व क्वेश्चन का करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ऊंचाई जिस पर बर्फ स्थायी रूप से पूरे साल बनी रहती है, याद रखिए उसके ऊपर, ठीक है, याद रखिए। ऑप्शन नंबर इसका भी बी करेक्ट है, याद रखें। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या बनना है। चलिए देखिएगा थर्टीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्टीन क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ग्रेट बैरियर रीफ क्या है और कहाँ है? ग्रेट बैरियर रीफ पूछा जा रहा क्या है, ठीक है। ग्रेट बैरियर रीफ क्या है और कहाँ स्थित है? फ्लोरिडा में बंदरगाह, फ्रांस के समुद्र तट, ऑस्ट्रेलिया में कोरल समूह, पनामा कैनाल में जहाज रोकने का उपकरण। करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, याद रखें ऑस्ट्रेलिया में कोरल समूह है, याद रखें ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, याद रखें। क्या है ये एक, ये कोरल समूह है, याद रखें। ऑप्शन नंबर इसका भी सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखा जाए फिर यहाँ पर क्या बनना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फोर्टीन क्वेश्चन, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को। देखिए बिजली व ऊर्जा की अलग अलग इकाइयां हैं, बिजली व ऊर्जा की अलग अलग इकाइयां हैं। ऊर्जा की इकाई पूछा जा रहा है हमारा क्या, वाट प्रति मिनट, किलोवाट घंटा, वाट घंटा, मीटर। तो फोर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर जा रहा है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी है, किलोवाट घंटा है, याद रखें। ऊर्जा की इकाई क्या है, किलोवाट घंटा है, ठीक है। ऊर्जा की एसआई इकाई पूछ ले तो क्या करोगे आप लोग, एसआई इकाई, ऊर्जा की एसआई इकाई क्या होती है? ऊर्जा का एसआई इकाई तो यहाँ पर बता दिया मैंने, यहाँ पर क्या होती है, किलोवाट घंटा। उसाई ऊर्जा का एसआई मात्रक पूछ ले तो ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है जूल, ठीक, क्या होता है, ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है जूल और ऊर्जा की इकाई होती है किलोवाट घंटा। करेक्ट हुआ, फोर्टीन का बी राइट है। चलिए देखिए फिफ्टीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों आपसे लोग को अगर वीडियो जरा सा भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को स्टडी ग्रुप में शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, सभी चीज़ें आप लोग अभी कर लीजिएगा प्लीज़। आपसे लोग को बाद में याद नहीं रहेगा तो प्लीज़ आपसे लोग सभी चीज़ें अभी कर दें, ठीक है। चाहे लाइक हो, सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो या फिर शेयर हो। जो भी बच्चे यहाँ पर नए आए वो सब्सक्राइब करेंगे, जो बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह कठोर सतह वाला नहीं है? कठोर सतह वाला ऐसा कौन सा ग्रह है जो नहीं है? मंगल, बुध, शुक्र या फिर बृहस्पति। तो 15 क्वेश्चन करेक्ट आंसर जा रहा है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी के साथ। शुक्र ग्रह ऐसा ग्रह है जो ये कठोर सतह वाला नहीं, याद रखें, ऑप्शन नंबर इसका सी मैच कर जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 15 क्वेश्चन के बाद 16 क्वेश्चन क्या बनना है, देखिए ध्यान से।
चलिए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 क्या है यहाँ पर, अंतर्दहन इंजन में कौन सा उपकरण वायु और पेट्रोल या गैस को मिलाता है? फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ यहाँ पर, अंतर्दहन इंजन में कौन सा उपकरण वायु और पेट्रोल या गैस को मिलाता है? चोक, सिलेंडर, कार्बोरेटर, फिल्टर। तो करेक्ट आंसर जा रहा है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी के साथ कार्बोरेटर होता है, याद रखें वो, ठीक है। कौन मिलाता है? कार्बोरेटर मिलाता है, ऑप्शन नंबर सी मैच कर जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सेवनटीन क्वेश्चन क्या बनना है। देखिए रक्त का कौन सा घटक स्कंदन में सहायक होता है? चार ऑप्शन पढ़िए, फटाफट बताने की कोशिश करें। रक्त में कौन सा घटक स्कंदन में सहायक होता है? प्लाज्मा, प्लेटलेट, सीरम, हीमोग्लोबिन। तो करेक्ट आंसर 17 क्वेश्चन का राइट आंसर जा रहा बी के साथ, ठीक। प्लेटलेट होती है वो याद रखें, ठीक। रक्त का कौन सा घटक स्कंदन में सहायक होता है? प्लेटलेट्स होती हैं, ठीक है। तो और विटामिन के रक्त स्कंदन में क्या होती है? सहायक होता है। कौन सा विटामिन सहायक होता है रक्त स्कंदन में? विटामिन के होता है, याद रखें, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 18 क्या बनना है, 18 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ध्यान से यहाँ पर, भूमि क्षेत्र के आधार पर लोकसभा का सबसे विशाल चुनाव क्षेत्र कौन सा है? भूमि क्षेत्र के आधार पर लोकसभा का सबसे विशाल चुनाव क्षेत्र कौन सा है? क्या लद्दाख है, क्या फिर बाड़मेर राजस्थान वाला है, क्या फिर सिक्किम है, या फिर दक्षिण गोवा है? तो करेक्ट आंसर जा रहा ए के साथ, ठीक है। लद्दाख यहाँ पर याद रखें, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, याद रखें, ठीक। भूमि क्षेत्र के आधार पर लोकसभा का सबसे विशाल चुनाव क्षेत्र लद्दाख है। कंप्लीट है, ए करेक्ट है, याद रखें। कंप्लीट हुआ, ए राइट है। ट्वेंटी क्वेश्चन कंप्लीट होने वाले हैं यहाँ पर। देखिए नाइनटीन क्वेश्चन क्या बना है, भाषा के आधार पर भारत के राज्यों में पहली बार पुनर्गठन कब किया गया? भाषाई के आधार पर सबसे पहला राज्य कौन सा गठित किया गया था? आंध्र प्रदेश किया गया था। बट यहाँ पर पूछा जा रहा है कोई दूसरा क्वेश्चन, देखिए यहाँ पर क्या पूछ रहा है, भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का पहली बार कब पुनर्गठित किया गया? तो 19 क्वेश्चन का राइट आंसर जा रहा सी के साथ, ठीक। 1956 में किया गया, याद रखें। करेक्ट आंसर इसका 19 का सी करेक्ट है। कंप्लीट हुआ, सी राइट है, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए फिर यहाँ पर क्या बनना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। ट्वेंटी क्वेश्चन देखिए, देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन क्या बनना है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्सव हर वर्ष नहीं मनाया जाता है? ऐसा कौन सा उत्सव है, चार ऑप्शंस में से देखिएगा जो हर वर्ष नहीं मनाया जाता। महाशिवरात्रि हर वर्ष मनाई जाती है, महाकुंभ हर वर्ष नहीं मनाया जाता है, गणेश चतुर्थी हर वर्ष मनाया जाता है, दशहरा अभी आप लोगों ने मनाया होगा, ठीक है। तो याद रखें राइट आंसर जा रहा है फिलहाल ऑप्शन नंबर बी के साथ, ठीक है। महाकुंभ जो होता है, कुंभ का जो मेला लगता है गाइस, ये हर वर्ष नहीं होता है, ठीक है, याद रखें। ये गाइस तीन साल के अंतराल में लगता है, ठीक है। टोटल चार शहरों में लगता है। चार शहर आप लोग याद कर लीजिए, नोटबुक में नोट कर लीजिएगा। पहला शहर हो गया आपका प्रयागराज, हरिद्वार, नासिक, उज्जैन, ठीक। कौन कौन से शहर हैं? प्रयागराज, हरिद्वार, नासिक, उज्जैन, ठीक है। तो 12 साल बाद ये मेला लगता है, याद रखें महाकुंभ वाला, ठीक है, याद रखें। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। यानी कि एक जैसे कि मान लिया कि जो प्रयागराज में एक बार मेला लग चुका है, ठीक, कुंभ मेला, तो वो 12 साल बाद फिर आएगा वहाँ पे लगने के लिए, क्योंकि यहाँ पर कुंभ मेला 12 साल मतलब कि एक बार लग जाएगा, जैसे प्रयागराज मेरा लग गया, ठीक, फिर उसके बाद में उज्जैन में लगने जाएगा, ठीक है, तीन साल के बाद, फिर उसके तीन साल के बाद हरिद्वार में लगने जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद तीन साल के बाद उज्जैन में लगने जाएगा, ठीक है, तीन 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 चार बार करोगे तीन चौको बारह, फिर उसके बाद में फिर प्रयागराज में आ जाएगा, इस तरीके से, ठीक है, टोटल बारह वर्ष बाद लगता है कुंभ मेला, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बनना है ट्वेंटी वन क्वेश्चन का। चलिए देखिए दोस्तों 21 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत में बहती है, केवल भारत में बहती है वह अन्य देशों में नहीं बहती है? ऐसी कौन सी नदी है? चार ऑप्शन बड़े फटाफट बताने की कोशिश करें, जो केवल भारत में बहती है और किसी भी देश में नहीं बहती है, ठीक है, भारत के राज्यों में ही बहती है। गोदावरी नदी, याद रखें, ऑप्शन नंबर इसका डी मैच कर जाएगा। क्या करेक्ट है? राइट आंसर है इसका D. Next question important question है ट्वेंटी टू क्वेश्चन देखिए, train to Pakistan and train to Pakistan and a suitable boy पुस्तक के लेखक कौन है? यानी दो पुस्तकें दी गई हैं, एक है ट्रेन टू पाकिस्तान, दूसरी है ए सुटेबल बॉय, ठीक है। तो ये दोनों पुस्तकों के लेखक कौन है? इसमें से कोई नहीं, ठीक है, मैं बता रहा हूँ इन दोनों पुस्तकों के लेखक कौन है। ट्वेंटी टू का राइट आंसर यहाँ पर खुशवंत सिंह, ठीक, खुशवंत सिंह की दोनों पुस्तकें याद रखें, ऑप्शन नंबर इसका डी वाला फिलहाल मैच कर जाएगा, ठीक है, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन क्या है, दो हज़ार चौदह में स्वीकृत ए रैंक एक पेंशन किस पर लागू हुई? ठीक है, दो हज़ार चौदह में ए स्वीकृत एक रैंक, दो हज़ार चौदह में स्वीकृत एक रैंक एक पेंशन किस पर लागू हुई? सहस्त्र बल पर, ठीक है, सहस्त्र बल पर लागू हुई थी, याद रखें। फिलहाल इसका भी सी करेक्ट है। देखिए केरल के अधिकतम निवासी जो होते हैं कौन सी भाषा बोलते हैं, पूछा जाए, सिंपल सी बात है, यहाँ पर केरल के निवासी जो होते हैं कौन सी भाषा बोलते हैं? मलयालम भाषा बोलते हैं, याद रखें, ठीक है, कौन सी भाषा? मलयालम भाषा बोलते हैं केरल के निवासी। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पर आ चुके हैं, यहाँ पर देखिएगा, विश्व बैडमिंटन में दो कांस्य पदक जीतने वाली एकमात्र खिलाड़ी कौन है? दो से पूछा जा रहा है यहाँ पर, विश्व बैडमिंटन में दो कांस्य पदक जीतने वाली एकमात्र खिलाड़ी पीवी सिंधु हैं, याद रखें, ऑप्शन नंबर इसका भी सी करेक्ट है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखिएगा, रामायण की कथा में सीता हरण के बाद सीता के किस आभूषण को लक्ष्मण ने पहचाना था? रामायण की कथा में सीता हरण के बाद सीता के किस आभूषण को लक्ष्मण ने पहचाना था? तो पाजेब, ठीक है, याद रखें इसका भी बी करेक्ट है, पाजेब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या बनना है, जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर कौन सी नदी के किनारे स्थित है? जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो करेक्ट आंसर इसका भी बी करेक्ट है, झेलम नदी किनारे स्थित है, याद रखें। क्या करेक्ट है इसका? बी राइट है, याद रखें, बी मैच कर जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी एट क्वेश्चन क्या बनना है, भारत के किस राज्य में महिलाओं की जनसंख्या पुरुषों से अधिक है? भारत के किस राज्य में महिलाओं की जनसंख्या पुरुषों से अधिक है? नागालैंड, केरल, मिजोरम, उड़ीसा। तो सिंपल सी बात है, सभी को पता है यहाँ पर केरल राज्य की, ठीक, केरल राज्य की जनसंख्या ऐसी है जहाँ पर महिलाओं की संख्या अधिक है, पुरुषों की संख्याएं कम है, ठीक है, कंप्लीट है इसका बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बनना है। दो छः दो हज़ार चौदह को तेलंगाना के गठन के बाद भारत में कितने राज्य हैं? ठीक है, यानी कि वर्तमान में नहीं पूछ रहा, जो 2014 में जो का इस तेलंगाना राज्य उनतीसवां राज्य जो था उसको गठन किया गया था, तो उनतीस राज्य टोटल बन गए थे, ठीक है। बट यहाँ प्रेजेंट टाइम में अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, दोनों याद रखें, ठीक है। अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। थर्टी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा इस क्वेश्चन को। सिक्किम किस वर्ष भारत का बाईसवां राज्य बना? सिक्किम किस वर्ष भारत का बाईसवां राज्य बना बताओ आप लोग। उन्नीस सौ पचहत्तर में, उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में। तो थर्टी क्वेश्चन का करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ पचहत्तर में बना, याद रखें। सिक्किम किस वर्ष भारत का बाईसवां राज्य बना? उन्नीस सौ पचहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टी वन क्वेश्चन क्या बनना है। देखिए, हाल ही में मंगलयान अपने कक्ष में पहुंचा था। हाल ही में मंगलयान अपने कक्ष में पहुंचा था, इसका प्रक्षेपण पृथ्वी से कब किया गया था? तो ये जब का क्वेश्चन बना हुआ था दो हज़ार तेरह चौदह का था, ठीक है क्वेश्चन, तो उसी टाइम ये हाल ही में लिखा गया यहाँ पर, ठीक है। तो पाँच नवंबर दो हज़ार तेरह में पृथ्वी से प्रक्षेपण इसका किया गया था मंगलयान का, याद रखें, ठीक है, याद रखें। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट है, थर्टी वन का ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टी टू क्वेश्चन क्या बना है। सिकंदर महान ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया था? देखिए तीन सौ छब्बीस बीसी यानी तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में किया था, यहाँ पर तीन सौ सत्ताईस दिया है, समथिंग में दिया गया, याद रखें, ठीक है। तो फिलहाल इसका बी करेक्ट है, याद रखें, ऑप्शन नंबर इसका भी बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बना है, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व लिखिए कभी, ठीक है, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व, ये समथिंग में लिख दिया गया है, यानी लगभग में लिखा गया है, ठीक है। राइट आंसर इसका भी बी है, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व। थर्टी थ्री क्वेश्चन क्या बनना है, देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन बना है, उन्नीस सौ अस्सी में बचपन बचाओ आंदोलन किसने आरंभ किया? थर्टी थ्री क्वेश्चन देखिए, उन्नीस सौ अस्सी में बचपन बचाओ आंदोलन किसने आरंभ किया? बाबा आमटे, अन्ना हजारे, चेतन भगत, कैलाश सत्यार्थी। थर्टी थ्री का करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। किसने? कैलाश सत्यार्थी ने आरंभ किया था बचपन बचाओ आंदोलन उन्नीस सौ अस्सी का, याद रखें, ठीक है। इसका राइट आंसर जा रहा है उन्नीस सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर डी। कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए क्या बनना है, थर्टी फोर क्वेश्चन क्या है, देखिए क्या बनना है, थर्टी फोर क्वेश्चन क्या है, हमारे राष्ट्रीय प्रतीक के नीचे सत्यमेव जयते लिखा है, ठीक है। हमारे राष्ट्रीय जो प्रतीक है सत्यमेव जयते उसमें लिखा हुआ है, ठीक है। सत्यमेव जयते किस ग्रंथ से लिया गया है? सत्यमेव जयते जो गाइस है किस ग्रंथ से लिया गया पूछा जा रहा है यहाँ पर, भगवत गीता, ऋग्वेद, मुंडक उपनिषद, स्कंद पुराण। थर्टी फोर क्वेश्चन का करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर सी, मुंडक उपनिषद से लिया गया, याद रखें, ठीक है। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? मुंडक उपनिषद से। फिलहाल इसका भी सी करेक्ट है। देखिए हमारे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे की चौड़ाई और लंबा, चौड़ाई और ऊंचाई, ठीक है, चौड़ाई और ऊंचाई या फिर लंबाई बोल सकते हो का अनुपात क्या है? चौड़ाई और लंबाई का अनुपात पूछा जा रहा है, सिंपल सी बात है यहाँ पर, ठीक है। चौड़ाई को जो ऊंचाई है ऊंचाई को लंबाई बोल सकते हो, ठीक है, याद रखें। तो यहाँ पर चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात पूछा जा रहा है, तो करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर ए, दो अनुपात तीन है। यानी लंबाई, लंबाई पूछ लिया जाए, लंबाई होती है तीन, तीन फीट, चौड़ाई कितनी होती है?
चौड़ाई होती है दो फीट, ठीक है, याद रखिए दो अनुपात तीन में रहती है। तो लंबाई और चौड़ाई पूछी तो तीन और दो हो जाएगी, चौड़ाई और लंबाई पूछी यहाँ पर तो दो और तीन हो गई, ठीक है, करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर है। विश्व की सबसे ऊंची इमारत क्या है? विश्व की सबसे ऊंची इमारत का क्या नाम है पूछा जा रहा है पर। सी एन टावर, ताइपे एक सौ एक, बुर्ज अल अरब, बुर्ज खलीफा। तो थर्टी सिक्स का यहाँ पर करेक्ट है डी, बुर्ज खलीफा विश्व की सबसे ऊंची इमारत, याद रखें इसका भी सी सॉरी डी करेक्ट है। थर्टी सेवन क्वेश्चन क्या बना है? ट्विटर के प्रत्येक ट्वीट में अधिकतम वर्डों की संख्या क्या है? जो ट्विटर जो है उसको ट्वीट करते हो जो, तो उसमें एक ट्वीट करने में अधिकतम कितने शब्द लिख सकते हो, कितने वर्ड लिख सकते हो? तो टोटल यहाँ पर एक सौ चालीस शब्द लिख सकते हो एक वर्ड में, मतलब कि एक ट्वीट में, ठीक, एक ट्वीट में एक सौ चालीस शब्द या एक सौ चालीस वर्ड लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी एट क्वेश्चन, देखिए क्या क्वेश्चन बनना है यहाँ पर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी लोगों को देना। निम्नलिखित में से बेमेल क्या है? कमर पेटी, गला कंठ लंगोट, कलाई कड़ा, जूता फीता। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में छपना चाहिए, राइट आंसर क्या है इसका। थर्टी नाइन क्वेश्चन क्या बनना है, देखो ध्यान से। सन दो हज़ार में लागू मिकांग गंगा योजना क्या है? सन दो हज़ार में लागू की गई थी मिकांग गंगा योजना क्या है? तो भारत व म्यांमार की साझी सिंचाई योजना, दक्षिण पूर्व एशियाई देशों की पर्यटन योजना है, भारत बांग्लादेश व म्यांमार की पनबिजली योजना है, भारत की अपने पूर्वी पड़ोसी देशों से पर्यटन शिक्षा परिवहन आदि पर समझौता है। तो करेक्ट आंसर जा रहा थर्टी नाइन का इसका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो भारत की अपने पूर्वी पड़ोसी देशों से पर्यटन शिक्षा परिवहन आदि पर समझौता करना है, याद रखिए। कौन सी योजना? सन दो हज़ार जो है में लागू मिकांग गंगा योजना, ठीक है। कौन सी योजना? मिकांग गंगा योजना। थर्टी नाइन क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, फोर्टी क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए दोस्तों फोर्टी क्वेश्चन क्या बनना है, फोर्टी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ध्यान से यहाँ पर नगर व नदी के मेल में कौन सी जोड़ी का सही क्रम है, सही पूछा जा रहा है पर कौन कौन सी जोड़ी मिलानी है, ठीक है। बैतूल शहर इंद्रावती नदी, जगद जगदलपुर नर्मदा नदी, अनूपपुर सिप्रा नदी, उज्जैन ताप्ती नदी। तो फर्स्ट का यहाँ पर देखो ए बी सी डी, यहाँ पर कुछ क्वेश्चन अधूरा है नीचे, ठीक है। यहाँ पर यानी कि ए ये बैतूल, बैतूल बैतूल शहर किस नदी किनारे बसा हुआ है, फोर्टी क्वेश्चन देखिए ध्यान से। तो ये बसा हुआ ताप्ती नदी किनारे, तो एक का हो जाएगा चार ऐसे, ठीक। और बी का क्या हो जाएगा, यानी जगदल जगदलपुर कौन सी नदी किनारे बसा हुआ है, इंद्रावती नदी किनारे बसा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर दो का हो जाएगा, यानी बी का हो जाएगा दो, सॉरी बी का हो जाएगा यहाँ पर एक, बी क्या हो जाएगा एक हो जाएगा। और सी का क्या हो जाएगा, यानी अनूपपुर का क्या हो जाएगा, अनूपपुर का, अनूपपुर का हो जाएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा फोर्टी क्वेश्चन में, अनूपपुर का हो जाएगा नर्मदा नदी, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा सी का दो और डी बचा हुआ, सिंपल सी बात है, उज्जैन सिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है, इसका हो जाएगा तीन, ठीक। तो याद रखें इस तरीके से आप लोगों को मैच करना था। तो यहाँ पर क्वेश्चन कुछ अधूरा है, याद रखें, ठीक है। फोर्टी वन क्वेश्चन देखते हैं क्या बनना है।
देखिए दक्षिण राज्यों में कौन से राज्य की अधिकतम सीमा अन्य राज्यों से मिलती है? दक्षिण जो राज्य हैं, दक्षिण राज्य बात हो रही है, ठीक है, दक्षिण राज्यों में कौन से राज्य की अधिकतम सीमा अन्य राज्यों से मिलती है? फोर्टी वन क्वेश्चन का करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी आंध्र प्रदेश व कर्नाटक राज्य की सीमा अधिक लोग अधिक यहाँ पर सीमा जो राज्य है सीमा के राज्य, ठीक, उससे लगती है, याद रखें आंध्र प्रदेश और कर्नाटक की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर फोर्टी टू क्वेश्चन क्या बनना है। देखिए क्वेश्चन कैसे हैं आप लोग लास्ट में बता सकते हो, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चन और भी चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स बताना चाहिए आप लोगों को, कुछ ना कुछ, ठीक, कुछ ना कुछ बोलना चाहिए। और ये भी बोलना चाहिए कि सर ये क्वेश्चन अच्छे हैं अच्छे नहीं है, और डिफ़िकल्ट लाऊं या और इसे ईजी लाऊं, ठीक है, और क्या सुधार करना चाहिए मुझे, ठीक है। प्लीज़ आप लोग अपना राय जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट शेयर करें, ठीक है। तो जनसंख्या के आधार पर अधिक से कमी होती है, ठीक है, जनसंख्या के आधार पर अधिक से कमी निम्नलिखित कौन सी श्रृंखला सही है? मुंबई दिल्ली कोलकाता बेंगलुरु, मुंबई दिल्ली कोलकाता चेन्नई बेंगलुरु, कोलकाता मुंबई दिल्ली चेन्नई हैदराबाद, दिल्ली मुंबई बेंगलुरु चेन्नई हैदराबाद। करेक्ट आंसर इसका जा रहा है किसके साथ? फोर्टी टू का राइट आंसर है बी, ठीक है, यानी कि मुंबई दिल्ली चेन्नई, मुंबई दिल्ली कोलकाता चेन्नई बेंगलुरु, ऑप्शन नंबर इसका भी बी करेक्ट है, याद रखें। फोर्टी थ्री क्वेश्चन देखिए, देखिए क्या बनना क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, टिहरी बांध योजना कौन सी नदी पर है? टिहरी बांध योजना किस नदी पर स्थित है? अलकनंदा, भागीरथी, धौली गंगा, मंदाकिनी। तो करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर बी, भागीरथी नदी पर स्थित है टिहरी बांध योजना, याद रखें। भागीरथी किस राज्य में? उत्तराखंड राज्य में, सभी को पता है, याद रखें। फिलहाल इसका भी बी करेक्ट है। फोर्टी फोर क्वेश्चन देखिए, नामचिक नामफुक कोयले का भंडार कौन से राज्य में? नामचिक नामफुक कोयले का भंडार, अजीबो गरीब नाम होते हैं यहाँ पर, ठीक है। जो नामचिक नामफुक कोयले का भंडार किस राज्य में स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर या फिर मेघालय, ठीक है। तो करेक्ट आंसर जा रहा है ऑप्शन नंबर ए के साथ, ठीक, अरुणाचल प्रदेश। नामचिक नामफुक कोयले का भंडार किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, ठीक है, पेपर में क्वेश्चन पूछा गया तो याद रखें इस क्वेश्चन को। नामचिक नामफुक कोयले का भंडार अरुणाचल प्रदेश में, याद रखें। फोर्टी फाइव क्वेश्चन क्या बनना है, देखिए ध्यान से यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी का मेल सही सही मेल खाती है, ठीक, कौन सी जोड़ी ऐसी है तो जो सही मेल खाती है? चंबल, नर्मदा, सोन, यमुना, मानस, ब्रह्मपुत्र। तो करेक्ट इसका ऑप्शन नंबर डी वाला, ठीक, ऑप्शन नंबर विकल्प केवल डी करेक्ट है, मानस ब्रह्मपुत्र ये वाला करेक्ट है और सभी इरर यानी गलत है, याद रखें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए क्या बनना है, फोर्टी सिक्स क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय नौसेना में कामोडोर के ऊपर कौन सा पद है? भारतीय नौसेना में कामोडोर से ऊपर कौन सा पद है? कैप्टन, ब्रिगेडियर, कमांडर या फिर रियर रियर एडमिरल। 46 का राइट आंसर जा रहा है डी के साथ, ठीक है, रियर एडमिरल है, याद रखिए। भारतीय नौसेना में कामोडोर से ऊपर का पद कौन सा है? रियर एडमिरल का। 47 क्वेश्चन देखिए, 2008 में भारत रत्न किसे दिया गया था?
2008 में भारत रत्न किसे दिया गया था? बताइए, कमेंट करते रहिए प्लीज़। और लता मंगेशकर, बिस्मिल्लाह खां, भीम जोशी, अमर्त्य सेन। तो आप सभी लोग प्लीज़ स्टडी ग्रुप में शेयर करिए प्लीज़ इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लड़के इसमें जुड़ेंगे। टेलीग्राम ग्रुप पे छोड़िएगा इस वीडियो को, मतलब कि छोड़िएगा, शेयर करिए, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप में छोड़िएगा, फेसबुक ग्रुप में छोड़िएगा, इंस्टाग्राम ग्रुप में छोड़िएगा, कोई भी ग्रुप हो उसमें प्लीज़ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। 2008 में भारत रत्न किसको दिया गया था? लता मंगेशकर, बिस्मिल्लाह खां, पंडित भीमसेन जोशी को या फिर अमर्त्य सेन। 47 का करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर सी वाला, ठीक है। भीमसेन जोशी को मिला था 2008 में भारत रत्न। और 2014 में किसे मिला था? सचिन तेंदुलकर को मिला था, याद रखें अभी, ठीक है। सचिन तेंदुलकर को 2014 में, पंडित भीमसेन जोशी को 2008 में। विश्व का प्रथम एसएमएस किस वर्ष भेजा गया था? विश्व का प्रथम एसएमएस किस वर्ष भेजा गया था? चार ऑप्शंस पढ़िए, सन उन्नीस सौ बानवे में, सन उन्नीस सौ चौहत्तर में, सन उन्नीस सौ पैंसठ में, सन उन्नीस सौ पचासी में। करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर ए वाला, ठीक है। यानी कि सन उन्नीस सौ बानवे में विश्व का पहला एसएमएस भेजा गया था, याद रखें, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। 49 क्वेश्चन क्या बना देखिए, कंप्यूटर प्रणाली में कंप्यूटर प्रणाली में एन ए एस और एस ए एन में एन का अर्थ क्या है? कंप्यूटर प्रणाली में एस एन ए एस और एस ए एन में एन का अर्थ क्या है? एन एन का मतलब क्या है? न्यूट्रल, नोड, नेटवर्क, नाउन। तो करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर सी वाला, नेटवर्क है, याद रखें क्या है, एन का मतलब है नेटवर्क। आज का लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनना है, देखिए ध्यान से, यहाँ पर पचास क्वेश्चन टोटल यहाँ पर कंप्लीट होते हुए देखिएगा। हरियाणा किस वर्ष भारत के राज्य के रूप में स्थापित हुआ? हरियाणा का गाइस स्थापना किस वर्ष हुई है हरियाणा दिवस की, तो हरियाणा राज्य की, तो हरियाणा किस वर्ष भारत के राज्य के रूप में स्थापित हुआ? डी करेक्ट है, उन्नीस सौ छाछठ में, एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ में हरियाणा राज्य की स्थापना हुई, याद रखें, इसका डी मैच कर जाएगा। तो बस इतना ही, मिलता है किसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियोज में। थैंक यू, जय हिंद।